जी आज हम लिखते हैं साथ साथ को इस तरह से लिखते हैं आपने उपर से राइट साइड पर थोड़ी सी लाइन लगाई और फिर उसे नीचे ले आए यह हम लिख रहे हैं साथ अब यह देखें एक दो तीन चार पांच चे ऑर साथ तो साथ आपको पते हैं हफते में साथ दिन होते हैं और साथ को उर्दू में लिखते हैं सीन alright और यह साथ और जब हम इसे मिला करने लिखेंगे तो सीन का तीन शोशे live और यह और जब मैं इनको मिलांगी तो यह समेःब साथ साथ को इंग्लिश में कहते हैं सेवन सेवन और आठ को जो है वो इस तरह से लिखते हैं आपने दो दाइरे बनाने होते हैं और उनको दर्मियान में मिला देना होता है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ को दू में लिखते हैं अलमदा आ टे आठ बन गया और आठ इसके भी आखर में दो आखों वाली ही आती है और इसको लिखते हैं अब जब मिला के हम लिखेंगे तो टे का शोशा चोटी आदी शकल टे की और हे और जब हम इनको मिला के लिखेंगे तो ये बन जाएगा अलमदा आ टे आठ और आठ को इंगलिश में कहते हैं एट आई जी एच टी एट तो आज हमने सीखा साथ साथ को इस तरह से लिखते हैं आप भी कापी पैंसिल लें और प्रैक्टिस करें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ को उर्दू में इस तरह से लिखते हैं सीन, अलिफ, सा, ते, सा, किन, साथ सीन के लिए हमने तीन शोशे बनाए फिर हमने अलिफ लिखा, फिर ते लिखा और इनको मिला दिया तो ये बन गया साथ साथ को इंगलिश में सेवन कहते हैं और आठ, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ को इस तरह से लिखते हैं आपने एक आदा शकल उपर बनाई और फिर नीचे से इसको दो दाइरे दरम्यान से मिला दिये आठ को जो है वो उब्दू में अलमद्दा आ, टे और दो आख वाली हे ये हमने टे की आदी शकल बनाई फिर हमने हे के साथ इसको मिला दिया ये बन गया आठ और आठ को इंगलिश में कहते हैं एट